नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त कमलेश Vyapaar Vishwa के चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम नया एक टॉपिक लेकर आए हैं जिसमें हम बात करेंगे BusinessLoanके पैसे Accountमें लेने, ले, लेने से पहले किन बातों का मुख्यत्वे ध्यान देनाचाहिए। यहाँ मैंने एक छोटा सा लाइन लिखा है जिसमें मैं बता रहा हूँ, एक आदमी है, मेरी एक गलती बाद में पछतावा। इसका, इस इमेज को देखकर आपको पता ही चल रहा होगा, जब लोन Approve होता है और उसका पैसा Account में आने के पूर्व उन्होंने किन बातों को ध्यान नहीं रखा, उसके पश्चात उन्हें किन बातों का पछतावा हो रहा है, इसके बारे में मैं डिटेल्स इन्फॉर्मेशन दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप अंत तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। BusinessLoanके पैसे Account में लेने से पहले किन बातों का मुख्यतः ध्यान देनाचाहिए। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी हमें लोन Approve होता है तो हमें 10 बातों पर ध्यान देनाचाहिए। उन 10 बातों का मैं एक एक करके यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, आप उसे ध्यान से सुनिए और हमेशा इन बातों को याद रखिए और आपका लोन जब भी Approve होगा उसके ऊपर वो आप अमल भी कीजिए।
पहले पॉइंट में हम देखेंगे हम, हमने कौन से लोन के लिए application किया है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमने वर्किंग कैपिटल loan application किया है या टर्म लोन के लिए application किया है, गवर्नमेंट स्कीम के लिए किया है या लेटर ऑफ क्रेडिट के लिए application किया है या उसमें से कोई ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के लिए application किया है या पॉज लोन के लिए application किया है। इनमें से हमने कौन से लोन के लिए application किया है ये हमें पता होना चाहिए। जो दूसरा पॉइंट है इसमें हम देखेंगे, दूसरे पॉइंट में हमने बैंक हमें कौन सा लोन दे रही है, इस पॉइंट में हमें ध्यान देनाचाहिए, क्योंकि बैंक लोन ऑफिसर या रिप्रेजेंटेटिव हमें गलत इन्फॉर्मेशन देकर या कई बार बातें छिपाकर अपना टारगेट पूरा करने के लिए हमें किसी अन्य स्कीम में loan application कर देते हैं और उसे Approve भी कर लेते हैं। यह सब हमें लोन Approve होने के बाद पता चलता है। हमें किसी तरह वो लोन ऑफिसर हमें मना, मना लेता है और हमें इस केस में हमें यह पता नहीं चलता कि rate of interest हमें ज़्यादा लगा दिया गया है, क्योंकि हमने जिस, अ, स्कीम में application किया था उसमें लोन का rate of interest कम होता है और जो लोन Approve हुआ है उसमें rate of interest ज़्यादा होने के कारण हमारा आर्थिक नुकसान होता है। इस वजह से हमें इन बातों को, इन बातों पर ध्यान देनाचाहिए।
थर्ड पॉइंट में हमेशा याद रखना चाहिए, application करते समय हमने कौन से document submit किए थे वह हमें एक dairy में नोट कर कर रखने चाहिए, ताकि फ्यूचर में कभी दिक्कत आए तो हमें पता चल सके कि हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हमने वहाँ submit किए थे।
लोन जब कंप्लीट हो जाएगा तो हमें उन डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल कॉपी रिटर्न लेने का अधिकार रहता है और लेनी ही चाहिए, इसलिए ये बातें लिखी जाती हैं। जो फोर्थ पॉइंट है उसमें देखेंगे, हमें जो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें जो लोन पास हुआ है यानी Approve हुआ है वो कितने रुपए का हुआ है, कितना पर rate of interest है उसका और कितने समय में हमें रिटर्न देना है, यह जानकर ही पहले लेना चाहिए। अमाउंट कितना आने वाला है वो बहुत कैलकुलेट कर लेना चाहिए। जो उसके बाद का जो पांचवा पॉइंट है उसमें देखिए, हमें जो लोन मिला है उस पर processing fees, documentation चार्जेस कितनी लगी है वह भी हमें जान लेना, जान लें, ताकि हमें यह सही calculation पता चल सके कि लोन का पूरा प्रोसेस करते हुए हमें कितना खर्चा हुआ है। जब भी हम लोन का calculation करेंगे तो यह खर्चा अगर आप जोड़ेंगे तो आपको ब्याज के साथ पता चलेगा कि आपने कितना अमाउंट लिया था। बहुत बार हम लोन लेते हैं लेकिन इन खर्चों को ध्यान में नहीं रखते हैं, उससे हमें एग्जैक्ट calculation पता नहीं चलता है कि हमने कितना लोन लिया था और कितना rate of interest पे किया है। जो छठा पॉइंट है इसमें लोन repayment यानी Equated monthly instalment जिसे हम EMI कहते हैं, इसकी पूरी जानकारी लेनी चाहिए। उस जानकारी में हमें मुख्यत्वे principal amount और rate of interest कितना जाने वाला है यह पूरे समय में जान लें, ताकि हमें पता चल सके कि कितना दिनों में हमें इसके ऊपर कितना loan rate of interest paid करने वाले हैं। जो सातवां पॉइंट है यह एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि लोन लेने के बाद बैंक लोन ऑफिसर से हमें Loan Calendar ज़रूर मांगना चाहिए। इस कैलेंडर में एक बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन लिखा होता है। भविष्य में आपको लोन चुकाना हो तो यह पता चल सके हमें कितना फ़ायदा या नुकसान हो रहा है। नील करने के पूर्व अगर यह आपको Loan Calendar में से पता चलेगा तो ही आप उसका डिसीजन ले पाएंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि Loan Calendar बैंक्स आपको नहीं देती है, लेकिन आरबीआई के रूल के हिसाब से यह आपका हक है, Loan Calendar ज़रूर मांगें। जो आठवां पॉइंट है, आरबीआई गाइडलाइन के अनुसार आपके लोन के agreement कॉपी लेनी चाहिए। आपको लोन लेनदार का यह हक है और आपको पता चल सके कि आपने किस नियम अनुसार आपने लोन लिया है। अगर आप बैंक से ये कॉपी नहीं मांगेंगे तो भविष्य में अगर आपको कुछ कारणवश प्रॉब्लम आता है तो इसमें आपको पता नहीं चलेगा कि आपने किन रूल्स के अंडर यह पेमेंट किया है। यह एक आपका हक है।
जो नाइन्थ पॉइंट है जिसमें हम मुख्यत्वे ध्यान देनाचाहिए, लोन लेने वाला यानी लोन बोरोवर का बैंक ने लोन इंश्योरेंस किया है या नहीं, ये भी जान लेना चाहिए। और लोन जो आपने लिया है इसका भी इंश्योरेंस कवर किया है या नहीं, इन बातों को ध्यान से चेक कर लेना चाहिए। इन बातों को आप ध्यान से चेक करेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा कि आप इन एक्सीडेंटल केस आपको अगर कुछ हो जाता है तो पीछे जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको किन बातों को समस्या हो सकती है या नहीं, ये बातें आपने लोन लेते टाइम ध्यान देनी चाहिए। और सबसे अंत में आपको जो टेंथ नंबर का पॉइंट है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे हमेशा याद रखें। एनुअली कोई हिडन चार्जेस, छुपे हुए चार्जेस तो नहीं है बैंक के लगाए हुए। यह पूर्व loan agreement के साइन करने के पूर्व यह सब बातें जान लें। बहुत बार ऐसा होता है कि लोन अप्रूव होने के खुशी में बहुत बार लोग इन बातों को ध्यान नहीं देते हैं, निगलेक्ट करते हैं और उसके बाद सिर्फ उन्हें पश्चा पश्चाताप के सिवा कुछ नहीं रहता है, क्योंकि बैंक के हमने डॉक्यूमेंट्स पर साइन करने के बाद बैंक जो भी बोलेगा हमें वो मानना पड़ेगा, उसके लिए हमारे पास टाइम नहीं रहता है बाद में। तो ये उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने बहुत से पॉइंट कवर करने का प्रयास किया है, आपको ये ये इन्फॉर्मेशन फ़ायदेमंद साबित होगी। और आप जब भी लोन अप्रूव होगा तीन बातों का ध्यान देंगे। आपको किसी पॉइंट पर इंफॉर्मेशन चाहिए या आपको कोई क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर करें, मैं उस पर काम कर कर रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। Thank you very much for watching our video. Thank you very much.